अब रिजर्वेशन की बात छोड़नी पड़ेगी। हमें देश के उद्योग में, देश के व्यापार में, देश के सारे प्राकृतिक संसाधनों में, एग्रीकल्चर लैंड में, जल जंगल ज़मीन में, जहाँ अरबों खरबों रुपया पैदा होता है, हमें उसमें सब में हिस्सा चाहिए। नमो बुद्धाय, जय भीम साथियों। अभी लगभग पौने दो साल पहले चौदह अक्टूबर को मैं नागपुर गया था और नागपुर में दीक्षा भूमि जब मैं गया कोविड के दौरान, तो मैं बाबा साहेब की मूर्ति की तरफ देख रहा था। तो मुझे ऐसा महसूस हुआ, मतलब मेरा दिल मेरे से ही बात कर रहा था। मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर ये मुझे ये कह रहे हैं कि मैं हज़ारों साल की ग़ुलामी से अपने समाज को बाहर निकाल के लाया। तीन तीन दस, चार चार बच्चों ने मेरी जान गंवा दी और कितनी मुसीबतों के बाद इस कारवां को यहाँ तक लेकर आया। और ये मुझे समझ आ गया था कि जाति की वजह से जातिगत उत्पीड़न है और यहाँ काफ़ी प्रयास करने के बाद भी मैं जातिवाद को ख़त्म करने में सफल नहीं हो पाया। तो अगर अपने लोगों को जातिगत उत्पीड़न से बचाना है तो हमें अपने बुजुर्गों की सांस्कृतिक विरासत में बुद्ध के धम्म में आना होगा। और उसी के साथ संकल्प के साथ उन्होंने चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन को बौद्ध धर्म की दीक्षा ली। लेकिन मैं तो एक महीना बाईस दिन बाद निर्वाण प्राप्त हो गया। मेरे बाद तुम लोग जो मैंने जो बाहर गुलामी से निकाला, आपको अच्छे अच्छे पदों तक पहुंचाया, आपके पढ़ने के रास्ते खोले, आपके नौकरी के रास्ते खोले, आपके एम पी एम एल ए मंत्री बनने के रास्ते खोले, क्या तुम सारे गद्दार साबित हुए? क्या तुम मेरा ये सपना है कि हमारे देश से जाति के नाम पे जो उत्पीड़न ये ख़त्म हो और एक प्रबुद्ध भारत बने, बौद्धमय भारत बने, जहाँ सबके लिए समता, स्वतंत्रता, बंधुता और न्याय हो, सबके लिए प्रज्ञा हो, सबके लिए सील हो, करुणा हो, क्या ये जो मेरा सपना था भारत को बौद्ध में बनाने का, क्या तुम मेरी इतनी नकारा और निकम्मी औलाद हो कि मेरा सपना पूरा नहीं कर सकते? मतलब ये मैं खुद बाबा साहब की देखते हुए ऐसा फील कर रहा था कि जैसे शायद वो मेरे से ये कह रहे हैं। मैं वहाँ से बाहर निकला, बाहर कुछ मीडिया के साथ ही खड़े थे, तो मैंने उनके सामने यही बात बोल दी और मैंने कहा कि 2025 तक हम 10 करोड़ अपने लोगों को अपने बुजुर्गों की सांस्कृतिक विरासत में बुद्ध के धम्म में वापस लेकर आएंगे। वापस जब मैं दिल्ली आया तो हम लोगों ने मिशन जय भीम जो हम लोगों ने बनाया था, उसको बने कुछ महीने हुए थे, उसमें अपने सारे साथियों के साथ इस पे चर्चा की। फिर जो अलग-अलग प्रदेशों के प्रतिनिधि हैं हमारे, उनसे चर्चा की। चर्चा करने के बाद फिर ये तय हुआ कि एक साथ 10 करोड़ बनाना तो अनुभव कैसे होगा कि सफल होंगे, असफल होंगे? फिर हमने इसको कहा कि इसका एक तरीका है, हम इसको चरणबद्ध करते हैं। हमने उसको चार चरणों में बांटा कि हम चार चरणों में दीक्षा का प्रोग्राम आयोजित करेंगे। पहला चरण इसी साल अशोक विजयदशमी को पाँच अक्टूबर 2022 को डॉक्टर अंबेडकर भवन, रानी झांसी रोड, करोल बाग, जो बाबा साहब ने अपने अकाउंट से चेक काट के ख़रीदा था, उसी जगह पर, उस पवित्र भूमि पर इस बार पाँच अक्टूबर को दीक्षा दिवस के दिन दस करोड़ से ज़्यादा लोग अपने बुज़ुर्गों की सांस्कृतिक विरासत में वापस आएँगे। कुछ लोग कह रहे हैं कि आप धर्म परिवर्तन करवा रहे हो, तो मैं उनको बता देना चाहता हूँ, मैं धर्म परिवर्तन के बेहद खिलाफ हूँ। हम कोई धर्म परिवर्तन नहीं करवा रहे, हम सिर्फ ये लोगों को समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि जिस तरह घर से कोई आदमी निकलता है और वो दूर चला जाता है और मान लो उसकी याददाश्त खो जाए, वो रास्ता भटक जाए, जब उसकी याददाश्त वापस आ जाती है, उसे अपने घर का रास्ता वापस याद आ जाता है, तो वो वापस अपने घर ही तो आता है फिर। तो उसी प्रकार हमारे पूर्वज बौद्ध थे, हमारी बुद्धिस्ट संस्कृति भारत से गई, पूरी दुनिया ने स्वीकार किया। आज हमें जब ये एहसास हो गया अपना इतिहास पढ़ने के बाद कि हमारा इतना गौरवशाली इतिहास है, हमारे पूर्वज बौद्ध थे, तो आज हम अपने लोगों को अपने बुजुर्गों की सांस्कृतिक विरासत के बारे में, अपने बुजुर्गों के इतिहास के बारे में बता रहे हैं। तो पूरा समाज तैयार हो रहा है कि हम वापस अपने घर में आएँगे, अपने बुजुर्गों की सांस्कृतिक विरासत में, बुद्ध के धम्म में वापस आएँगे। तो ये जो दीक्षा का प्रोग्राम है, ये बेसिकली अपने बुजुर्गों की सांस्कृतिक विरासत को सजोने संवारने का, अपने समाज को वापस दीक्षित करने का ये पर्व है। इस साल पाँच अक्टूबर को दस हज़ार का लक्ष्य रखा था, लेकिन जैसे जैसे मैंने देखा पूरे देश में जो मिशन जय भीम के लोग और बाकी भी हमारे समाज के लोग, अलग अलग संगठनों के लोग भी कोशिश कर रहे हैं, उस कोशिश से वो दस हज़ार जो हमने तय किया था वही कम से कम तीस चालीस हज़ार पे तो अभी तक पहुंच चुका जो लोग रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं। गुजरात में बहुत बड़े पैमाने पे लोग दीक्षा का आयोजन कर रहे हैं। हर साल वैसे तो अशोक विजयदशमी पे दीक्षा का आयोजन होता है, भारतीय बौद्ध महासभा हर साल करती है और भी संगठन करते हैं, लेकिन इस बार अकेले गुजरात में ही दस हज़ार से ज़्यादा लोग कर रहे हैं, यूपी के अंदर दस हज़ार से ज़्यादा लोग कर रहे हैं, दिल्ली के अंदर दस हज़ार से ज़्यादा लोग कर रहे हैं, बिहार में कर रहे हैं, मध्य प्रदेश में कर रहे हैं, महाराष्ट्र में कर रहे हैं। तो लोग जैसे जैसे लोगों को अपने बुजुर्गों के इतिहास के बारे में पता चल रहा है, वैसे वैसे लोग वापस, क्योंकि सब देख रहे हैं कि ये जाति की वजह से हमारे साथ जातिगत उत्पीड़न है, आए दिन मूछ रखने पर हत्या हो रही है, घड़े छू लेने मात्र पर हत्या हो रही है, घोड़ी पे बारात निकालने पे हमला हो रहा है, सो कॉल्ड अपर कास्ट के लड़की से शादी कर ली तो मार दिया, अभी उत्तराखंड की घटना है। तो इस तरह की जो घटनाएं ये हमें शर्मसार करती हैं, इससे दुख पैदा होता है।
इसी वजह से हमने सोचा कि फिर अगर जाति में बने रह के जातिगत उत्पीड़न बना रहेगा तो फिर हम इससे बाहर निकल आते हैं। हम अपने बुज़ुर्गों की सांस्कृतिक विरासत में बुद्ध के धम्म में वापस आते हैं। इसी संकल्प के साथ हमने इसको चार चरण में बांटा। इस साल पाँच अक्टूबर अशोक विजयदशमी दसवीं दो हज़ार बाईस, जिसमें दस हज़ार तय किए थे, लेकिन संख्या काफ़ी ज़्यादा जा रही है। अगले साल अशोक विजयदशमी 2023 को एक लाख लोग दीक्षा लेंगे। उससे अगले साल अशोक विजयदशमी 2024 को 10 लाख लोग दीक्षा लेंगे और उसके अगले साल जो हमारा जो टारगेट है 2025 में 10 करोड़ लोग दीक्षा लेंगे। इसकी तैयारी में हम सब लोग लगे हैं। समाज के जो बाबा साहेब से प्यार करते हैं, जो अपने बुज़ुर्गों की सांस्कृतिक विरासत को बचाना चाहते हैं, हम उन सब का आह्वान करते हैं, आप आइए और अपने समाज को, अपने बच्चों के भविष्य के लिए, क्योंकि गुलामी फिर से हमारी तरफ़ बढ़ रही है तेज़ी से। गुलाम दोबारा बच्चे हमारे गुलाम ना बन जाए, क्योंकि पढ़ाई इतनी महँगी कर दी हमसे फिर छिन जाए, हमारे बच्चे पढ़ नहीं पाएँगे भविष्य में। और रिजर्वेशन लगभग ख़त्म हो गया, नौकरियाँ हैं नहीं। तो एक तरीके से देखा जाए तो हमारे लोगों को फिर से गुलाम बनाने की जो साजिश है, हम उस साजिश को कामयाब नहीं होने देंगे। और उसको कामयाब फेल करने का एक ही तरीका है कि हम लोग ऐसी संस्कृति को, ऐसी सभ्यता को या ऐसे सामाजिक व्यवस्था को मजबूत क्यों करें जिसमें जाति पूछ के हमारी हत्या होती हो, जिसमें हमारे साथ जातिगत उत्पीड़न होता हो, जिसमें हमारे आगे बढ़ने के अवसर ना हो, जिसमें हमारे हमारे लिए कोई सम्मान ना हो, जिसमें हमारे स्वाभिमान पर बार बार हमले होते हों। तो ऐसी व्यवस्था को छोड़ के हम समता, स्वतंत्रता, बंधुता और न्याय पर आधारित, प्रज्ञा पर आधारित, सील पर आधारित व्यवस्था में वापस जाने का संकल्प हमने किया है।
बाबा साहब को ही कोट कर रहा हूँ कि बर्मा में उन्होंने कहा था कि अब बौद्ध धर्म के पतन के बारे में उन्होंने भाषण दिया था फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल में। और कहा था कि कई कारण थे इसके डिक्लाइन होने के, एक तो इस्लाम का आक्रमण भी था, अफ़गानिस्तान तक पूरा बौद्ध था, दूसरा ब्राह्मणों का भी आक्रमण था। तो लिखते हैं कि अब इस्लाम से हमें खतरा नहीं है, चौवन का भाषण है, हमें ब्राह्मणों से खतरा है। तो इस खतरे से निपटने के लिए क्या तैयारी करें?
देखिए, इसमें हम दो चरण पे काम कर रहे हैं। एक तो हम लोगों का जो अपना अनुभव है कि जो हमारे महापुरुष हुए बहुजन समाज से, उन्होंने अपने अपने तरीके से प्रयास किए, लेकिन वो सफल क्यों नहीं हुए। एक तो असफलता के कारण पे हम लोग काफ़ी स्टडी कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं। तो हमें ये समझ आया कि हमारे चूँकि परमानेंट कैडर सेंटर नहीं है, जिस तरह परमानेंट कैडर सेंटर आरएसएस के या दूसरे उनके मज़हब के लोगों के हैं, ईसाई के हैं, सिखों के हैं, मुस्लिम के हैं, हिंदुओं के हैं, उस तरह परमानेंट कैडर सेंटर भारत में हमारे लोगों के नहीं है। तो हम अपना परमानेंट कैडर सेंटर स्थापित कर रहे हैं। उसका क्या कुरिकुलम होगा, क्या उसमें पढ़ाया जाएगा, कौन कौन से हमारे महापुरुष हैं, उनके जीवन संघर्ष को किस तरह से पढ़ाना है, किस तरह डिजाइन करना है, उसकी डॉक्यूमेंट्री भी बनानी है, तो सब साधन पे काम चल रहा है। एक करीब 11 प्रोफेसर्स की टीम इस पे काम कर रही है। मोटा मोटा रोड मैप तैयार हो गया है।
कंस्ट्रक्शन वाला काम, उस पर भी काम चल रहा है। दूसरा, हमारे बौद्ध भिक्षु जो बने उनको भी कैडराइज करके, उनको ट्रेनिंग देके, भिक्षु एक तो कपड़े पहन लेना, चीवर धारण करने से भिक्षु नहीं होगा, उसको ज्ञान को अर्जित करना, फिर उस ज्ञान को आगे देना। मठाधीश बनने से नहीं चलेगा कि आप एक जगह कब्जा करके बैठ जाओ और वहीं बैठ जाओ, उसको मालिक बन जाओ, उससे नहीं चलेगा। बुद्ध के धम्म में भिक्षु का काम तो विचरण करना है और ज्ञान बांटना है, ज्ञान को फैलाना है। तो बुद्ध का जो धम्म का प्रया, जो प्रकाश है, जो सबके लिए मंगलकारी है, उसको लोगों तक पहुंचाना है। इसके लिए हमें ऐसे भिक्षु तैयार करने हैं, उनको बाकायदा पूरा एजुकेट करके, उनको पूरा कैडर दे के, पूरा धम्म का अच्छे से ट्रेनिंग दे के फिर वो लोग आगे चलें। और समाज में भी हम उपासकों के बीच ऐसा संदेश दे रहे हैं कि उपासक भी समझें कि भिक्षु के खाने का, ठहरने का, मान लो दो दिन के लिए यहाँ आया तो यहाँ कौन उपासक उनका ध्यान रखेंगे, यहाँ से ज्ञान दे के वो आगे चले गए, वहाँ कौन रखेंगे। तो हमें उपासकों के अंदर भी वो श्रद्धा भाव आना चाहिए। तो उस पर सब पे काम चल रहा है। तो मैं समझता हूँ कि आने वाले समय में आपके सवाल रिजोल्व हो जाएंगे।
बौद्ध धर्म बौद्ध धर्म जो है वो एक बहुत पुरानी चीज़ है।
ये दूसरा एक खतरे की बात, जो खतरे की बात डॉक्टर अंबेडकर ने की थी कि क्लियर बोले उन्होंने।
जी।
नहीं, वो बिल्कुल सच बोला उन्होंने, लेकिन उस खतरे से बचने का मार्ग एक है। हम अगर ये हमें पता लग जाए कि भाई इस पानी में बैक्टीरिया है और ये जानने के बाद भी हम उसे पिएंगे तो फिर तो इन्फेक्शन होना तय है, फिर बचेंगे कैसे बीमारी से। तो अगर आपके पास शुद्ध पानी है, अच्छा पानी है, तो हमें अच्छा पानी उपलब्ध है तो उसे पीना चाहिए। तो इसका एक ही तरीका है, जिन चीज़ों से खतरा है उससे तो दूरी तो बनाएं। आप खतरे की तरफ बढ़ोगे तो फिर तो सर तो फूटेगा ही। उस खतरे से अपने लोगों को दूर करना है। वो खतरे बिल्कुल सही हैं, दोनों खतरे हैं वो।
क्लेरिफाई करिए ताकि।
संवैधानिक दृष्टि से अगर बात करूं तो 2016 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से एक ऑर्डर निकला जिसकी कॉपी मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा। मैंने बाकी राज्यों में भी भेजी है कि आप, आप कास्ट सर्टिफिकेट अप्लाई करते वक्त वो लिख सकते हैं, आपको अलाउ वो मिल जाएगा सर्टिफिकेट। मैं तो उससे एक कदम आगे बढ़ के बोल रहा हूँ कि रिजर्वेशन तो वैसे ही ख़त्म हो चुका है, हमें तो आगे का सोचना है। हम बौद्ध में बनेंगे, पूरा भारत हमारा, सारी प्राकृतिक संसाधनों में हमारा हिस्सा कहाँ है? हम व्यापार में नहीं है, हम तो कहीं भी नहीं है, तो हमारे पास है क्या? और नौकरियाँ बची कहाँ हैं? छोटे लालच को छोड़ के अब पूरे देश के संसाधनों में हिस्सेदारी भागीदारी की बात करनी पड़ेगी। अब अब रिजर्वेशन की बात छोड़नी पड़ेगी। हमें देश के उद्योग में, देश के व्यापार में, देश के सारे प्राकृतिक संसाधनों में, एग्रीकल्चर लैंड में, जल जंगल ज़मीन में, जहाँ अरबों खरबों रुपया पैदा होता है, हमें उसमें सब में हिस्सा चाहिए। अब तो उसकी बात करनी पड़ेगी। ये जो दलित समाज के कुछ लोग हैं जिन्होंने डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर को और बुद्ध को अपने तक सीमित रख दिया है, वो लोग ये छाप लगा रहे हैं। बुद्ध का धर्म तो ज्ञान पे आधारित है, बुद्धि पे आधारित है, विवेक पर आधारित है। वो तो एक जीवन जीने का एक अच्छा मार्ग है, उसमें जाति के लिए, वर्ण के लिए कोई स्थान ही नहीं है। जो लोग अभी भी जाति में बने हुए हैं वो लोग फिर बौद्ध नहीं है।